हे दोस्तों, स्वागत है आपका मेरे यूट्यूब चैनल पे। तो इस वीडियो में मैं आप लोगों के साथ एक चैलेंज लेने वाली हूँ, जो कि एक रिक्वेस्टेड चैलेंज है। तो ये चैलेंज है नेल ग्रोथ पे, और वो भी सिर्फ वन आवर में, मतलब एक घंटे में मैं आप लोगों को नेल्स को ग्रो करके दिखाऊंगी और ये चैलेंज लूँगी इसी वीडियो में। तो अगर आपने मुझे इंस्टाग्राम पे फॉलो नहीं किया है तो वहाँ पे ज़रूर फॉलो करें। वहाँ पे मैं सेकंड अकाउंट पे नेल आर्ट्स शेयर करती हूँ और फर्स्ट अकाउंट पे बहुत सारी रेमेडीज़ शेयर करती हूँ। तो दोनों अकाउंट्स के लिंक्स जो है वो डिस्क्रिप्शन में दिए हुए हैं। सबसे पहले तो आप देख लो कि ये वाला जो मेरा नेल है वो कितना ज़्यादा बड़ा है। तो इस पर हल्का सा कट आ गया था, तो मैंने सोचा था कि कट को थोड़ा सा ठीक कर दूंगी, बट जब मैंने ये कमेंट पढ़ा तो मैंने सोचा कि इसी नेल के साथ चैलेंज लेते हैं, तो मैंने ये नेल को कट कर दिया। ठीक है, वैसे मैं इसे ठीक कर सकती थी फ़ाइल करके, मैंने सोचा भी था फ़ाइल से मैं ठीक कर दूँगी इसे, बट मैंने ये भी सोचा कि चैलेंज लेना ही है तो क्यों ना इसी पर लिया जाए, दूसरे नेल्स को क्यों कट करना। तो अब आप अच्छे से देख लो कि ये किस तरह का कितना छोटा है या कैसा दिख रहा है नेल। ठीक है, तो अब हम चैलेंज को स्टार्ट करते हैं। तो यहाँ पे मैं एक अलार्म क्लॉक रख देती हूँ, और ये वीडियो तो वैसे मैं सवा पाँच बजे शूट कर रही थी, बट मैंने इसे एग्जैक्ट साढ़े पाँच कर दिया है ताकि जो हम हमको ना मतलब कंपेयर करने में इजी लगे। अब सबसे पहले मैं यहाँ पे लूँगी कोकोनट ऑयल। तो मैं वैसे तो बहुत सारी वीडियोस में मैंने बताया हुआ है नेल वाले कि मैं कोकोनट ऑयल यूज़ करती हूँ नेल्स के लिए, तो इस वजह से मैं यहाँ पे ये ले रही हूँ। और फिर मैं इसमें नमक डाल रही हूँ। ठीक है, चुटकी भर हम हमको इसमें नमक डालना है और इसे अच्छे से मिक्स कर लेना है। मिक्स करने के बाद हम इसे जो है ना अपने थंब पे लगा लेंगे, मतलब अपने फिंगर्स पे लगा लेंगे। और फोकस ये करेंगे कि हम अगर फिंगर्स पे लगाएं तो हम साइड से ज़्यादा लगाएं, सिवाय नेल्स के ऊपर नहीं, बट नेल्स के साइड में जो स्किन होती है ना हम उस पर लगाने का ज़्यादा ट्राई करेंगे। ऐसा क्यों? क्योंकि जो साइड में क्यूटिकल्स होते हैं ना, नेल्स उन्हें बहुत ज़्यादा सॉफ्ट कर देता है और ये क्यूटिकल्स जो है वो नेल को छोड़ने लगते हैं। और एक बार नेल्स को छोड़ देते हैं ना तो वो नेल्स ग्रो होने लगते हैं, क्योंकि ये क्यूटिकल्स ही नेल्स को स्टॉप करके रखे रहते हैं ग्रो होने से। और साथ ही साथ मैं यहाँ पे जो है नेल्स को मसाज भी करूँगी ताकि ब्लड सर्कुलेशन ज़्यादा हो, और ब्लड सर्कुलेशन बालों के लिए, नेल्स के लिए, दोनों के लिए अच्छा होता है, दोनों को ग्रो करता है। ठीक है, तो इस वजह से मैं यहाँ पे इस तरह से मसाज भी करूँगी। तो अब हमें इसे लगा करके रख देना है, मसाज भी करना है कम से कम पंद्रह मिनट तक। तो पंद्रह मिनट हो गए हैं और पंद्रह मिनट के बाद अब आप जैसे कि देख सकते हो कि इसके जो क्यूटिकल्स हैं बहुत ही ज़्यादा सॉफ्ट हो गए हैं। तो ये जो क्यूटिकल्स हैं बहुत सॉफ्ट हो गए हैं, क्योंकि जो सॉल्ट है, जो कि नमक है, वो स्किन को पिघला देता है, बहुत सॉफ्ट कर देता है, तो इसलिए ये बहुत ज़्यादा सॉफ्ट हो गए हैं। तो अब हम क्या करेंगे, हम ना इसे हैंड वॉश से या फिर सोप से अच्छे से वॉश कर लेंगे।
तो वॉश करने के बाद अब आप देखो कि बहुत ज़्यादा क्लीन लग रहा है। तो वॉश करने के बाद आपको क्या करना है कि आपको नेल कटर लेना है, इसके ऊपर साइड से आपको स्पेसिंग देनी है। मैंने पिछले वीडियोस में बताया है कि स्पेसिंग कैसे देते हैं, तो आप इस वीडियो में भी देख सकते हो कि मैं नेल कटर को अंदर से चला रही हूँ। जैसे हम मिट्टी निकालते हैं ना, वैसे ही हमें नेल्स को इस तरह से निकालना है। मतलब हम स्पेसिंग इसलिए देते हैं क्योंकि अंदर का जो स्किन है जो कि नेल्स से जुड़ा हुआ रहता है, तो ये बहुत ज़्यादा पतला हो जाता है सॉल्ट से ले सॉल्ट की वजह से। तो इस वजह से हम इसे निकाल देते हैं ताकि नेल्स से चिपका नहीं रहे और नेल को ग्रो होने से मतलब ग्रो होने में हेल्प कर सके और नेल से चिपका नहीं रहे, उससे अलग हो जाए। तो बाकी के साथ भी हम यही करेंगे, साइड से भी क्यूटिकल्स हटा देंगे। तो ये हमारा फर्स्ट स्टेप कंप्लीट हो गया। इसके बाद हम चलते हैं अपने सेकंड स्टेप पे। तो ये वाला स्टेप मेरा बहुत फेवरेट और सबके लिए वर्क करता है। तो इसके लिए सबसे पहले हम यहाँ पे गर्म पानी ले लेंगे। तो पानी उतना होना चाहिए जितना कि आप जो है सह सको। और इसके बाद हम इसमें नमक डाल देंगे, यानी कि सॉल्ट। तो सॉल्ट अगेन यहाँ पे आप कोई सा भी ले सकते हो। और सॉल्ट मैंने यहाँ पे जो है अराउंड हाफ़ टी स्पून तक सॉल्ट डाल दिया है। तो सॉल्ट के बाद हम यहाँ पे लेंगे लेमन, जिसमें कि विटामिन सी बहुत ज़्यादा होता है, जो कि नेल्स को स्पेशली ग्रो करने में हेल्प करता है। तो अगर आप मीडियम साइज़ लेमन ले रहे हो तो आपको यहाँ पे हाफ़ लेमन ले लेना है। मैं बड़ा वाला साइज़ ले रही हूँ तो मैंने यहाँ पे वन फोर्थ कट कर दिया है, ठीक है। इसके बाद आपको जो है अपने फिंगर्स को उसमें डाल देना, अगर आप फिंगर्स यूज़ कर रहे हो तो, मतलब फिंगर नेल्स ग्रो करना चाह रहे हो तो। और लेमन पील जो है हम वो इसी पानी में डाल देंगे। और अच्छा हाँ, लेमन और सॉल्ट डालने के बाद आपको ना इसे अच्छे से पहले मिक्स ज़रूर करना है, अच्छे से मिक्स कर देना। और उसके बाद ही जो है ना आप इसमें अपने फिंगर्स डाल लेना, या फिर मैं यहाँ पे थंब का नेल ग्रो कर रही हूँ तो मैं यहाँ पे थंब डाल दे रही हूँ, ठीक है, पानी में। और डालने के बाद आपको इसे कम से कम जो है पंद्रह से बीस मिनट तक रख देना है। तो पंद्रह से बीस मिनट तक रखने के बाद आप यहाँ पे देखो कि जो आपका फिंगर्स है या फिर आपकी जो नेल्स की साइड की स्किन है बहुत ज़्यादा सॉफ्ट हो जाती है। तो मैंने साथ ही साथ में क्या किया, लेमन पील लिया और इसे इस तरह से नेल्स के ऊपर मसाज भी किया ताकि नेल्स की जो डेड स्किन है, एक डेड लेयर होती है नेल्स की, वो निकल सके, ठीक है। तो आप टाइम देख लो कि टाइम सवा छः हुआ है, मतलब कि एक घंटा बजने में सिर्फ पंद्रह मिनट बचे हुए हैं। तो अब हम क्या करेंगे कि हम कम से कम इसे पाँच मिनट और रख देते हैं इसी पानी में। और फिर ना, अच्छा पानी बीच बीच में ठंडा भी हो रहा था तो मैंने इसे गर्म भी किया दो बार। और पानी से निकालने के बाद हम क्या करेंगे, क्यूटिकल्स को इससे रिमूव करेंगे। और हाँ, जब आप ये करते हो ना तो आपकी स्किन बहुत ज़्यादा डेलिकेट हो जाती है, बहुत ही ज़्यादा। आप देख सकते हो किस तरह से क्यूटिकल पूरा ओपन हो गया है, ऐसा किसी में भी नहीं होता, किसी भी रेमेडी में। तो ये क्यूटिकल बहुत ओपन हो गया, तो बहुत ही ध्यान से करना। अगर आप थोड़ा सा भी तेज़ करते हो तो आपको ना मतलब ब्लीडिंग हो सकती है, खून निकल सकता है आपके नेल्स से।
तो नेल्स यानी कि जो साइड क्यूटिकल्स है ना वहाँ से तो आपको बहुत अच्छे से करना है। और इसके बाद मैं यहाँ पे नेल कटर का जो है ना मतलब फाइलर से ना अपने नेल्स की जो ऊपर वाली लेयर होती है ना उसे फाइल कर रही हूँ ताकि जो डेड स्किन है वहाँ की वो निकल सके। मतलब डेड लेयर जम जाती है नेल्स के ऊपर, वो येलो येलो लुक भी देती है नेल्स को, तो वो निकल सके। इसके बाद हम स्पेसिंग देंगे और स्पेसिंग यानी कि मतलब अंदर से जो है ना नेल कटर को इस तरह से घुमाऊँगी, क्योंकि जो मैंने पहले भी बताया कि जो अंदर की स्किन जमा हो जाती है, आप देख सकते हो ये वाली जो स्किन है ना ये अंदर नेल्स को रोक के रखती है ग्रो होने से। और हर किसी के केस में नहीं होता है, जो लोग क्लीन करते आते हैं उनके नेल्स खुद ही लंबे हो जाते हैं बिना उनको पता चले कि वो ये वाली जो स्किन है उन्हें क्लीन कर रहे हैं। और कुछ लोगों की स्किन ये बहुत ज़्यादा हार्ड होती है जिसकी वजह से उनके नेल्स जो हैं वो ग्रो नहीं हो रहे हैं, नहीं होते हैं। तो ये वाली स्किन को हम अंदर से निकाल देंगे और निकालने के बाद अब आप देख सकते हो कि नेल्स जो है एक घंटे में कितने लॉन्ग हुए हैं और एक घंटे में भी अभी पाँच से दस मिनट बचे हुए हैं और हमारे पास कोई रेमेडी नहीं है यहाँ पे यूज़ करने के लिए, तो इतना बहुत है। आप देखो कि बहुत मतलब अच्छे से ग्रो हो गया है। तो अब कुछ लोग क्वेश्चन करेंगे कि उन्हें ये रोज़ करना है कि नहीं करना है। तो यार देखो, बहुत से लोग बोलेंगे कि रोज़ अगर एक घंटे में इतना हो रहा है तो अगर हम रोज़ करेंगे तो बहुत ही जल्दी जो नेल्स हैं ग्रो हो जाएंगे। तो ऐसा नहीं है, अगर आप इसे रोज़ करोगे तो आपके जो नेल्स हैं वो डैमेज ज़्यादा होने के चांसेस हैं। इसलिए क्योंकि हम क्यूटिकल्स को अगर डेली जो है क्या बोलते हैं उसको, बैक पुश तो करना ही चाहिए, पर अगर आप डेली क्यूटिकल्स को इस तरह से हार्म करते हो, इस तरह से हर्ट पहुंचाते हो कि पूरी तरह से उन्हें ओपन कर देते हो ना, तो ये जो है आपके नेल्स को ना मतलब डैमेज कर सकते हैं, ठीक है। डैमेज करने के चांसेस तब ज़्यादा होते हैं। तो इस वजह से आपको ये डेली तो नहीं करना है। तो फिर आपको कब कब करना है? तो देखो स्लो ग्रोथ जो होती है ना, जो पेशेंस के साथ में ग्रोथ होती है वो ज़्यादा अच्छी होती है और ज़्यादा हेल्दी भी होती है, ठीक है। तो आपको क्या करना है, आपको इसे हफ्ते में एक बार ही करना है। हाँ, मैं यहाँ पे ये दिखा रही थी कि एक घंटे में पाँच मिनट बचे हुए हैं, ठीक है। और उसके बाद ये जो मतलब त, तभी भी ना ये जो नेल्स हैं ना वो मतलब इतने ग्रो हो गए हैं। तो आपको क्या करना है ना, हफ्ते में जो पानी वाली मैंने आपको चीज़ बताई ना वो आपको एक बार करनी है, और जो ऑयल वाली चीज़ है नमक डाल के वो आपको हफ्ते में दो बार करनी है, ठीक है, जितना जितना टाइम मैंने इस वीडियो में बताया था। और हाँ, अगर आपको डेली कुछ लगाना है ना तो मैं हर वीडियो में बताती हूँ, लेमन और कोकोनट ऑयल दोनों को मिक्स करके रात में लगा लो, थोड़ा सा मसाज करके रात में लगा लो, इससे आपके नेल्स जो हैं वो जल्दी ग्रो करेंगे और जल्दी भी ग्रो करेंगे, और पेशेंस के साथ अगर ग्रो होते हैं ना तो वो हेल्दी भी कहलाते हैं, ठीक है। तो आपको डेली रात में ये लगाना है। तो अब आप यहाँ पे कंपेयर भी कर सकते हो कि कौन सा मतलब जो नेल है बड़ा मतलब बड़ा हुआ है और बड़ा यहाँ दिख रहा है या बड़ा हुआ है जो भी, बट बहुत ही ब्यूटीफुल हो गया है एक घंटे में ही। और इस वीडियो में आप देखो कि ये जो मैंने ब्लैक जीन्स पहनी थी ना, तो इस पर कितना ज़्यादा ब्यूटीफुल लग रहा था ये नेल और काफ़ी ज़्यादा वाइट लग रहा था। तीन घंटे बाद का ये जो है वीडियो है, तो बहुत ही ब्यूटीफुल लग रहा था नेल। और एक घंटे में मैंने पहली बार ही ग्रो किया है। मैं तो खुद भी हैरान थी कि ग्रो होगा भी या नहीं होगा, बट थोड़ा बहुत ही सही, लेकिन हुआ ज़रूर है, है ना। तो अगर वीडियो पसंद आया तो वीडियो को लाइक शेयर कमेंट ज़रूर करना और मिलते हैं अपने नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए गुड बाय।